तो आज की हमारी इस ऑनलाइन क्लास में हम आपके साथ बात करेंगे एडवांस Excel में एरे फॉर्मूला की। जी हाँ, आज हम बात करने जा रहे हैं एरे फॉर्मूला और हम पढ़ाएंगे कि एरे फॉर्मूला कैसे परफॉर्म करता है। तो पहली क्लासेस में हमने आपके साथ डिस्कस किया था एरे का कुछ फंडामेंटल पार्ट, जैसे कि मैंने बताया था कि एरे कैसे डिस्ट्रीब्यूट होता है, कैसे कैलकुलेट होता है, कैसे data को एरे फॉर्मेट में हम बैक में सेव कर सकते हैं, इनके बारे में हमने बताया था। अब चलिए एरे में और ज़्यादा एरे की एग्जांपल हम आपको देते हैं। तो मैं अपनी Computer स्क्रीन आपके साथ शेयर कर रहा हूं। चलिए, एरे फॉर्मूला में सबसे पहले छोटे मोटे कैलकुलेशन को हम देखते हैं। जैसे आपके सामने हमने नंबर्स यहाँ पे दिए हुए हैं और यहाँ पे मान लीजिए कुछ और नंबर्स हैं। अब मुझे इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन सम करना है, मुझे इनका मल्टीप्लिकेशन सम करना है, मतलब कि एक अलग सीट पे जाके इसको आपस में मल्टीप्लाई करना है और फिर इसको टोटल यहाँ नीचे करना है। तो मैं एक सेल में करना चाहता हूँ, तो इसके दो तरीके, हालांकि इसके लिए सम प्रोडक्ट का फॉर्मूला है, आप सम प्रोडक्ट यूज कर सकते हैं। सम प्रोडक्ट हमने इसको लिया, कॉमा इसको ले लिया, फिर दोनों में प्रोडक्ट भी हो जाएगा और आपका सम भी आ जाएगा। लेकिन इसी को एरे से करना है तो हमें सम के अंदर में हमें क्या करना होगा, इसको सेलेक्ट करना होगा, मल्टीप्लाई बाय इसको सेलेक्ट करना होगा, फिर कंट्रोल शिफ्ट एंटर कर दीजिए, रिजल्ट आ जाएगा। तो बोलेगा सर फिर मैं एरे क्यों यूज करूँ, हम सम प्रोडक्ट में यूज कर सकते हैं। बट सम प्रोडक्ट में जस्ट आपको सम होगा ना, प्रोडक्ट मल्टीप्लाई होगा, बट इसे डिवाइड भी कर सकते हैं आप। जैसे कि मुझे डिवाइड करके सम चाहिए तो यहाँ पे सम और हमने सेलेक्ट किया इसको डिवाइड और हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो कोई भी पूरा एक रेंज की कैलकुलेशन को आप इस तरह से कर सकते हैं। क्लियर है भुवन जी?
जी सर।
अब अगले एग्जांपल की हम बात करें तो कभी कभी क्या होता है कि जब हम data लगाते हैं तो हम उस पर कुछ मल्टीप्लिकेशन वगैरह भी करते हैं। जैसे कि मान लीजिए ना, यही इसी data को हमने ले लिया और मुझे इस पर डिवाइड करना है, मान लीजिए डिवाइड, तो रिजल्ट आपके सामने आ रहा है डिवाइड।
लेकिन इसी में कहीं कहीं पे जीरो हो जाएगा तो यहाँ पे DIV error आ जाएगा। अब एरर को सम कीजिएगा तो सम नहीं होगा, क्योंकि अगर आपने इनपुट में एरर दिया तो आउटपुट भी एरर आएगा। ये Excel का फंडामेंटल रूल है। बट मुझे सम करना है, कैसे करें? तो यहाँ अगर आपके पास office 2016 और 19 है तो आपके पास एक एग्रीगेट का फॉर्मूला होता है। तो एग्रीगेट मैंने आपको बताया भी था, एग्रीगेट में हमें सम करना है तो सम को सिलेक्ट कर लेते हैं। इसमें आता है इग्नोर, इग्नोर किसको करना है, तो हमने लिख दिया इग्नोर एरर वैल्यूज और फिर उसको सिलेक्ट कर दिया। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे आती है कि अगर मान लीजिए कि मेरे पास लोअर वर्जन है, उसमें एग्रीगेट का फॉर्मूला नहीं है, तब क्या करेंगे? तो उस केस में हम सम और इसके अंदर इस एरर देंगे और इसको सिलेक्ट करेंगे और कॉमा जीरो कर देंगे। तो इस एरर फॉर्मूला क्या करता है कि एरर की जगह पे जो वैल्यू आपने जीरो दिया है वो जीरो शो कर देगा और सम को क्या मिलेगा, एरर नहीं मिलेगा, जीरो मिलेगा। एंटर मारिए। अब एंटर मारने से होता है कंट्रोल शिफ्ट एंटर भी पेस्ट कर सकते हैं इसमें। हाँ, अब इसको समझिए कि वर्क कैसे किया। तो फॉर्मूला वाला जाते हैं एवलेट फॉर्मूला और फिर इसको आप देखिए एवलेट कीजिए, पता चल जाएगा। तो यहाँ पे इस एरर में जहां जहां एरर था वहां वहां इसने जीरो दे दिया। इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। उसी तरीके से मान लीजिए कुछ नेम लिस्ट है, यहाँ कुछ नेम लिस्ट है, मुझे इनका लेंथ पता करना है। अब लेंथ क्यों पता करना है? तो मान लीजिए इन सबों को मुझे एक सेल के अंदर कॉन्केट करना है, तो मुझे पहले लेंथ हम पता कर लेते हैं कि इसका लेंथ क्या है, क्योंकि एक सेल में आएगा या नहीं आएगा, या फिर जहां पे मुझे लेना है उसकी एक लेंथ की एक लिमिटेशन है। तो अगर मैनुअल काउंट करने जाए तो हमें यहाँ पे लेंथ का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा और फिर इसको सम करना पड़ेगा। तो हम सम के अंदर ही लेंथ फॉर्मूला डाल सकते हैं, सम लेंथ, और इसको हमने सेलेक्ट किया और एंटर आ गया सर। इसकी लेंथ 41 है। कंट्रोल शिफ्ट एंटर मारिएगा तब जाके फॉर्मूला एरे एक्सेप्ट करेगा। लेकिन क्या office 365 में ऑटोमेटिक एरे एक्सेप्ट कर लेता है, कंट्रोल शिफ्ट एंटर मारने की जरूरत नहीं पड़ती है।
तो ये एरे का फॉर्मूला। तो हमने एरे के तीन एग्जाम्पल दिए। अब अगला एग्जाम्पल चलते हैं। अब अगला एग्जाम्पल की हम बात करते हैं तो इसमें हमें मान लीजिए कि इसमें लिस्ट है, लिस्ट आ गया। अब इसमें कहीं कहीं नंबर है और कहीं कहीं टेक्स्ट है, तो मुझे इसमें कितने टेक्स्ट है या कितने नंबर है उनका चाहिए। बात समझे सर? तो कैसे होगा? तो यहां पे हम लगाएंगे फॉर्मूला सम। सम में हम देंगे यहाँ पे is text result, but यहाँ पे रिजल्ट जीरो आएगा। जीरो क्यों आया? चलिए एवरेज फॉर्मूला देखते हैं। टेक्स्ट ने क्या किया, true false true false true false दिया। अब सम जो है ट्रू फॉल्स को कंसीडर नहीं करता है, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स में ये आपका ट्रू फॉल्स को कंसीडर नहीं किया, इसलिए जीरो दे दिया। तो मुझे इसमें क्या करना है, फॉल्स को जीरो कर देना है, ट्रू को वन कर देना है। और फॉल्स तो ऑलरेडी जीरो होता ही है और ट्रू भी ऑलरेडी वन होता है। इसको मैंने आपको इस कंडीशन में समझाया था, दोबारा बता देता हूँ कि Excel में लिखा हुआ ट्रू या फॉल्स, तो true equal to 0 1 sorry and false equal to 0। अब दोनों को सम कीजिए, पता चल जाएगा। अगर मैं दोनों ट्रू कर देता हूँ सॉरी रिजल्ट 2 आ रहा है। इससे साबित होता है कि फॉल्स इक्वल टू 0 होता है। तो एक चीज और ध्यान रखिएगा कि अगर आप ट्रू के ऊपर मल्टीप्लाई बाय 1 करते हैं तो रिजल्ट 1 आएगा और फॉल्स के ऊपर करते हैं तो रिजल्ट 0 आएगा। तो यही काम आपको यहाँ सम में करना है, इसको मल्टीप्लाई बाय 1 कर दीजिए, एंटर मारिए, देखिए रिजल्ट आ गया 7। ओके, रिजल्ट 7 आ गया। अब इसी तरह से नंबर करना है तो इस टेक्स्ट पे is number हो जाएगा।
Yes sir.
अब इसमें एक चीज और आती है, जैसे मान लीजिए मेरे पास दो लिस्ट है, मुझे पता करना है कि दोनों में इक्वल कितने हैं, तो दोनों सेम सीक्वेंस में लिखे हुए हैं, मान लीजिए सेम सीक्वेंस में लिखे हुए हैं, तो मुझे यहाँ इक्वल और यहाँ इक्वल करना पड़ेगा। फिर मुझे यहाँ पे काउंट if लगा के ट्रू को सम करना पड़ेगा। उससे अच्छा है कि हम डायरेक्ट सम में कर दें। यहाँ इक्वल सम, हमने पहले लिस्ट को लिया और हमने इक्वल दूसरे लिस्ट को सेलेक्ट कर दिया। अब इसे मल्टीप्लाई बाय 1 करना है तो हमेशा बोर्ड मास मेथड लेना पड़ेगा, नहीं तो क्या होगा कि मल्टीप्लाई बाय 1 किसमें हो जाएगा, आपका इसी में हो जाएगा, टेक्स्ट में जो एरर आ जाएगा।
यहाँ पे मल्टीप्लाई बाय 1, एंटर प्रेस कीजिए, रिजल्ट आपके सामने। अब कोई नाम लीजिए, मान लीजिए ओम शर्मा मैं कर देता हूँ, ओम शर्मा, ओके क्लियर है सर।
Yes sir.
अब लेकिन मान लीजिए कि ये ऑर्डर में नहीं है, मुझे दो लिस्ट तो हमें मिली है, ये दो लिस्ट हमें मिला हुआ है, लेकिन ये दोनों ऑर्डर में नहीं है। मतलब कि पूजा यहाँ पे है और देव ऊपर में है। बस मुझे ये पता करना है कि ये इसमें कितना विजिट कितना मिल रहा है, मुझे इसको देखना है कि इसके कितने ऐसे नंबर टेक्स्ट है जो इसमें एग्जिस्ट करते हैं। तो क्या करें इसके लिए, इसके लिए यहाँ पे हमें करना पड़ेगा सम, और इसमें देना होगा काउंट if. Count if तो हमने बोला रेंज कि इसमें इसको लुकअप करना है, और यहाँ पे एंटर प्रेस कर दिया, 9 आ गया, कंट्रोल शिफ्ट एंटर, 9 आ गया। और इसको उल्टा करना है वापस, तो वापस यहाँ पे हम सम लिखेंगे और सम में बोलेंगे कि इसमें इसको, लेकिन इसके लिए मुझे यहाँ पे काउंट if लगाना पड़ेगा ना, मल्टीपल कंडीशन है तो काउंट if हो जाएगा। ओके सर, तो दो के साथ मैच इस तरह से कर सकते हैं। तो अभी आप बोलेंगे सर एक एरे कैसे समझ में एरे आ रहा है, ये कंफ्यूजन थोड़ी सी हो रही होगी ना सर। तो सबसे पहले बात जानिए, यही से स्टार्ट करते हैं। तो हम जब मल्टीप्लाई करते हैं, हमने सम के अंदर दिया मल्टीप्लाई दिया ना सर, तो हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हम एक सेल लेते हैं ना। अब मैं नॉर्मली यहाँ इसको सेलेक्ट करूं और मल्टीप्लाई इसको सेलेक्ट कर दूं, तो इसमें क्या है कि Excel का स्पेशल रूल कहता है कि एक बार में एक ही सेल की कैलकुलेशन शो हो, एक सेल के, समझे? ये एरे ले लिया लेकिन यही पे चलिए, ये तो office 365 के ये थोड़ा सा अच्छा चीज है जो अपने आप ले लेता है। तो एक ही सेल हुआ ना, तो एक लिस्ट हमें, जैसे हम अगर एक पूरे के पूरे रेंज वो कर रहे हैं तो हमें जितना रेंज हमने सेलेक्ट किया है उतना ही रेंज हमें चाहिए इसके रिजल्ट को आउटपुट करने। बट मुझे उस रिजल्ट को आउटपुट नहीं करना, उसको कैलकुलेट करना है। तो हम एक कैलकुलेटेड फॉर्मूला में हम उसको डाल देंगे तो क्या होगा, उसकी कैलकुलेशन को सम कर देगा। अब जैसे यहीं पे देख लीजिए ना कि if error formula जो लगता है वो लगता है सिंगल एक सेल पे, बट हमने एक रेंज पे लगाया हुआ है। तो इसने भी जो रिजल्ट दिया इसने भी 1 बाय 1 दिया हुआ है, 1 बाय 1 दिया हुआ है। देखिए इसने सबने उसको आपस में कोलेट कर लिया। सेम चीज आपका यहां भी है कि लेन फॉर्मूला एक बार में एक सेल का रिजल्ट देता है। अगर मैंने यहाँ पे लेन लगा दिया तो सिर्फ पूजा का लेंथ काउंट करेगा, अगर मैंने पूरा का पूरा रेंज भी दे दिया फिर भी पूजा का ही शो करेगा। तो उसके पास तो पूरे ये है, मतलब कि लिस्ट तो पूरा उसके पास है, बट एक सेल पे एक ही को दे पाएगा, ये स्प्रेडशीट का रूल है। इसलिए उसको हम एक मैथमेटिकल फॉर्मूला में हमने इसका यूज कर लिया। समझ पा रहे हैं सर?
Yes sir. जी।
अब यहां पे एक चीज गौर कीजिए, हमने जो भी कैलकुलेशन किया वो कैलकुलेशन नंबर है। तो ध्यान रखिएगा एरे जो है फाइनली रिजल्ट जो है वो नंबर देता है, टेक्स्ट नहीं देगा सर, समझे? जैसे कि फॉर एग्जांपल मुझे इस लिस्ट में से निकालना है सबसे हाईएस्ट लेंथ नहीं, मुझे इससे पता करना है सबसे हाईएस्ट लेंथ का नेम क्या है। तो इसके लिए एरे वर्क करेगा, लेकिन अब एरे क्या करेगा, एरे यहां पे करेगा मैच का फॉर्मूला लगेगा, मैच मैक्सिमम, मैक्सिमम हमने बोला लेन, लेन और हमने सेलेक्ट कर लिया। तो हमें क्या लुकअप करना है, मैक्सिमम लेंथ, और किसमें करना है तो लेन और एग्जैक्ट में। तो ये क्या रिटर्न करेगा, ये ऐसा नहीं कि मैच फॉर्मूला आपको रिटर्न करेगा नेम, नहीं, मैच रिटर्न नेम नहीं करेगा। मैच रिटर्न क्या करेगा, वो रिटर्न करेगा पोजीशन 2। उसके बाद आप इसमें ऑफसेट लगा लीजिए या इंडेक्स लगा लीजिए और आप जो है इसका रिजल्ट ले लीजिए। कॉमा आ गया।
समझ गए सर? तो अब समझ गए तो भुवन जी आप प्रैक्टिस कीजिए और प्रैक्टिस करके मुझे ऐसे, अभी मैंने आपको 8-10 फाइल दिए हैं, आप मुझे इसमें 10 इसी तरह के छोटे छोटे इसके एरे के एग्जाम्पल बना के दीजिए, क्योंकि मैंने आपको पहली क्लास में बताया था कि एरे को समझना है तो एक एग्जाम्पल काफी है, नहीं समझ में आया तो 100 एग्जाम्पल भी कम पड़ेंगे। तो एक बार इसको बना के दीजिए, ठीक है?
जी।
तो मिलते हैं कल। और सर एक रिक्वेस्ट है।